हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो अपने चल रहा था फिजिक्स का चैप्टर नंबर सिक्स विद्युत परिपथ और पार्ट नंबर फाइव इसका अपने करने जा रहे हैं आज। तो आज का अपना टॉपिक है वो है मीटर सेतु और इसकी सीमाएँ, ठीक है। ये आपका प्रैक्टिकल से रिलेटेड टॉपिक है। एग्जाम के लिए आज से ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है जितना प्रैक्टिकल के लिए आज से है, तो इसको अच्छे तरीके से समझना। और दूसरी चीज़ ये कि ये टॉपिक आपको मैं बुक से ही करवा रहा हूँ, हालांकि इसके नोट्स मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन मेरे से नोट्स अभी तक बने नहीं हैं। लेकिन फिर आप वीडियो के लिए जल्दी करने लग जाते हो, तो मैं आपको एक बार बुक से ही करवा रहा हूँ, क्योंकि देखो बुक से कॉपी करूँगा मैं नोट्स और अलग से कुछ नहीं बनाऊँगा इसके, ठीक है। क्योंकि मीटर सेतु की जो संरचना है, जो इसकी कार्यविधि है, उसमें कोई चेंज नहीं होता है। जो बुक में बुक से मैं नोट्स बनाता हूँ, तो एक बार आपको बुक से ही करवा रहा हूँ, आपको नोट्स में कोई डिफरेंट नहीं मिलेगा बुक से। अगर आप सोचते हो कि हाँ नोट्स में कुछ डिफरेंट मिलेगा, तो कुछ भी डिफरेंट नहीं मिलेगा, सेम बुक की कॉपी होगी नोट्स में भी। तो क्योंकि इस टॉपिक में मैं अपनी तरफ से कुछ ऐड नहीं कर सकता, ना ही इसकी लैंग्वेज को आसान कर दूंगा या और जो इसकी कार्यविधि है वही कार्य तो उसी तरह से करेगा। तो बुक में थोड़ा बढ़िया डिटेल में दिया हुआ है, इस कारण मैं आपको करवा रहा हूँ। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखिए बच्चों, टॉपिक अपना मीटर सेतु या मीटर ब्रिज, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक अपने करते हैं स्टार्ट। तो देखो मीटर सेतु क्या है, आपके प्रैक्टिकल में जब ये काम आएगा तो आपको पता लगेगा, लेकिन जो इसकी सामान्य संरचना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ भी मीटर सेतु किस प्रकार का होता है वो मैं दिखा दूंगा आपको अभी, यानी डायग्राम के थ्रू। और बाकी आप सर्च भी कर सकते हो कि मीटर सेतु कैसा होता है, सारी इसकी बनावट कैसी होती है, वो सारी चीज़ें आप नेट पर भी देख सकते हो, ठीक है। गूगल सर्च करके देख सकते हो, वहाँ पे फ़ोटो आ जाएगी। मैं ज़्यादा फ़ोटोज इसमें इसलिए नहीं डालता क्योंकि कॉपीराइट आने का डर रहता है, ठीक है। उसमें लिखा होता है कि इमेजेस may be subjected to copyright, तो कॉपीराइट आ सकता है उसमें, तो इस कारण मैं फ़ोटो कम डालता हूँ। हालांकि डालनी तो चाहिए लेकिन कम डालता हूँ। तो आप वहाँ से सर्च कर लेना। देखो मीटर सेतु क्या होता है। मीटर सेतु व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर आधारित अज्ञात प्रतिरोध का ज्ञात करने के लिए एक मीटर लंबी एक समान अनुप्रस्थ काट के तार से बनी एक प्रायोगिक युक्ति है। यानी कि मीटर सेतु सबसे पहली बात किस सिद्धांत पर कार्य करता है? व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें यही बनता है, ठीक है। और एग्जामिनर भी ज़्यादातर यही पूछता है कि मीटर सेतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो आप कहोगे व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब ये होता क्या है कि इसमें एक मीटर लंबी तार होती है। कितने लंबी, कितनी लंबी तार होती है? एक मीटर लंबी तार होती है। और उससे क्या है, और होती कैसी है? एक समान अनुप्रस्थ काट की, यानी कि बिल्कुल समान मोटाई की तार होती है। ऐसे नहीं भी मोटी पतली तार होती है, एक समान मोटाई की तार होती है।
और उससे बनी ये एक प्रायोगिक युक्ति है, ठीक है। ये एक आपको ऐसा बोर्ड सा मिलेगा, लकड़ी का बोर्ड होगा, उस पर पत्तियाँ लगी होंगी इस तरीके से, ठीक है, ये पत्तियाँ लगी हुई होंगी और इन पत्तियों के बीच ये यहाँ से ए से लेके बी बिंदु तक, ये सी बिंदु तक एक तार लगा हुआ होता है, ठीक है, बस इतना होता है। यानी एक लकड़ी के फट्टे पर आपको इस तरीके से पत्तियाँ लगी हुई मिलेंगी ऐसे, ठीक है, एक पत्ती इधर लगी हुई मिलेगी, एक पत्ती आपको इधर लगी हुई मिलेगी और एक पत्ती यहाँ पे बिल्कुल बीच में लगी हुई मिलती है और इन दो के बीच यहाँ पे क्या है, तार, बस ऐसा मिलेगा आपको। इसको मीटर ब्रिज या मीटर सेतु बोलते हैं, ठीक है। अब अपने क्या करते हैं, देखो इसकी रचना सबसे पहले भी क्या कुछ होता है इसमें, तो रचना इसकी दिखा रखी है आपको यहाँ पर। देखो क्या है कि मीटर सेतु में एक मीटर लंबा मैग्नीन, मैग्नीज लिखना था यहाँ पे, मैग्नीन नहीं मैग्नीज या कॉन्स्टेंटन से बना तार एक लकड़ी के आधार पर संबंधक पेचों ए और सी के मध्य खींचा हुआ व्यवस्थित रहता है। अब दूसरा क्वेश्चन देखो यहाँ से बन गया। देखो ये छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं जो आपके वाइवा में काम आएँगे, मैं आपको कह रहा हूँ अभी लिख लो इनको, ठीक है ना, जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन, मीटर सेतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर। दूसरा क्वेश्चन आपका कि मीटर सेतु में जो तार होता है वो किससे बना हुआ होता है? वो आपको हो गई मैग्नीज या कॉन्स्टेंटन से बना हुआ मिश्र धातु का तार होता है, क्योंकि ये मिश्र धातु है। अगर आपने चैप्टर नंबर पाँच पढ़ रखा हो तो वहां पे क्या होता है, मिश्र धातु आपने पढ़ा होगा, ये होते हैं मैग्नीज और कॉन्स्टेंटन, ठीक है। और एक लकड़ी के आधार पर, मतलब लकड़ी का एक फट्टा होता है, उस पर अपने ए और सी बिंदुओं के मध्य इस नटों की सहायता से लगाते हैं। पेच मतलब नट होते हैं जो यहाँ पे नटों की सहायता से खींच कर इसको लगा देते हैं, ठीक है। अब दूसरी नेक्स्ट क्या है कि तार का अनुप्रस्थ काट एक समान होता है। संबंध पेचों ए या सी को तांबे या पीतल की बनी एल आकृति की पट्टियों क्रमशः एम या एन से जोड़ देते हैं, ठीक है। भी ये यहाँ पे क्या होती हैं, या कई तो मीटर सेतुओं में ये तांबे की होंगी पट्टियां, ये वाली एम एम पट्टी ये पूरी तांबे की पट्टी होगी और एक एन पट्टी, ठीक है। तो इस एम और एन पट्टी पर अपने क्या करते हैं, यहाँ पे दो सुराख निकाल के और अपने यहाँ पे ए और सी पेच लगा के और उसके बीच तांबे की पट्टी के ऊपर इस तार को लगा देते हैं, ठीक है। तो तांबे या पीतल की आप देख लेना, तांबे और पीतल में तो आपको पता ही होगा, घर पे पीतल के बर्तन होती हैं और तांबे के भी होते हैं, तो पीतल और तांबे में डिफरेंस तो आपको पता लग ही जाएगा। तो अगर आपको एग्जामिनर आप मान लो सीट पर आके भी कई बार क्वेश्चन पूछते हैं कि ये पत्तियां किस चीज़ की बनी हुई हैं, तो आप कह सकते हो कि वो देख के बता सकते हो कि तांबे की है या पीतल की, ठीक है। अगर थोड़ी पीले रंग में हुई तो वो पीतल की होंगी, और अगर थोड़ा सा उसमें क्या हुआ ब्राउन रंग की हुई तो वो क्या होंगी, तांबे की होंगी। समझ आई बात।
अब इसमें क्या होता है, पट्टियों एम एम और एन के मध्य लगी होती है। एक अन्य तांबे की पट्टी I am और एन के मध्य लगी होती है। पट्टियों एम व I, N व आई के मध्य स्थान रिक्त होता है, ठीक है। अब इसके कहने का मतलब है भी ये आई पट्टी, एक पट्टी यहाँ पे लंबी लगी हुई होती है और इन एम और आई के बीच, ठीक है, ये वाला और आई और एन के बीच ये वाला, ये वाली जगह खाली रहती है यहाँ पे, ये वाली जगह और ये वाली जगह क्या है, खाली पड़ी हुई है, ठीक है, खाली रहती है। पट्टियों पर लगे संबंध पेच लगे होते हैं जिनकी सहायता से प्रतिरोधों को संयोजित किया जाता है। अब इन इस पट्टी पर पता क्या है, नट लगे होते हैं ऐसे यहाँ पे, ठीक है। आप इन नटों को खोल सकते हो हाथ से और हाथ से ही कस सकते हो। इसको खोल के इसके अंदर आप तार लगा दोगे और ऊपर से कस दोगे ऐसे, ठीक है। तो उससे क्या होगा, तार तार लगाने के लिए नट लगे होते हैं। बीच वाली पट्टी पर तीन नट होंगे, इस पर दो होंगे और इधर भी दो होंगे। नट या पेच एक ही बात है, ठीक है। तो वो खुलने वाले होते हैं जो हाथ से आसानी से खुल जाते हैं। और क्या है, जे एक विसर्पी कुंजी है जो तार एसी पर खिसकाई जा सकती है। यहाँ पे जे जो है ना, जे पॉइंट आपको मैंने दिखा रखा है यहाँ पे, ये एक विसर्पी कुंजी है। विसर्पी मतलब खिसकने वाली कुंजी की, ठीक है, की कह सकते हो। और इसका जो इंग्लिश में इसको पता क्या बोलते हैं, आप कहोगे है तो हँसी वाला नाम, इसको बोलते हैं जॉकी। क्या बोलते हैं, जॉकी बोलते हैं। ये एक स्विच की तरह होती है, मतलब जब आपने इसको तार से टच कर दिया तो तब तो क्या होगा, अपना सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। जब तार से उठा लिया तो तब सर्किट आपका दोबारा से खुला हो जाएगा। मतलब कि तुरंत सर्किट को जोड़ने और उसको हटाने के लिए अपने इस जे का काम करते हैं। अब ये सारी चीज़ें आप जब लैब में प्रैक्टिकल करोगे ना तब आपके समझ आएंगी, ठीक है ना। प्रैक्टिकल करके अगर ये वाली वीडियो दोबारा देखोगे ना तब आपको और ज़्यादा समझ आ जाएगा। जे जॉकी लगी होती है और उसको अपने इस तार पर खिसका सकते हैं जॉकी को, ठीक है, तार पर खिसका सकते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, विसर्पी कुंजी का तार पर संपर्क बिंदु बी अभिष्ट तार को दो भुजाओं ए बी और ए सी में विभाजित करता है, ठीक है। भी मान लो आपने तार को यहाँ पे टच किया तो अब ये वाला जो बिंदु है ये बी, ये इस तार को दो भागों में बांटता है, एक भाग इधर वाला हो गया ए से लेके बी और दूसरा बी से लेके सी तक, ठीक है। अब देखो होता क्या है, ये तो इसकी बनावट थी भी कैसा होता है। आपको एक बार मैं ना इसका डायग्राम दिखा देता हूँ, फिर आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा अभी कैसा होता है जो मीटर ब्रिज है या मीटर सेतु। तो देखो बच्चों आपके सामने ये है मीटर ब्रिज, ठीक है, मीटर सेतु। तो अब इसमें देखो क्या होता है, ये देखो ये पेच लगे हुए हैं ना सारे यहाँ पे, ये इन्होंने पत्तियां मोड़ रखी हैं, आपको ऐसे सीधी लगी हुई मिलेगी, ऐसे मुड़ा हुआ ऐसे कोई नहीं मिलेगी। तो ये तो चलो इन्होंने बना रखा है, अलग अलग मीटर सेतु अलग अलग हिसाब से होता है। तो अब ये यहाँ पे नट लगे होते हैं, ये देखो ये सारे लगे हुए हैं। यहाँ पे एक मैग्नीज या कॉन्स्टेंटन का तार लगा होता है और तार के ऊपर ही यहाँ पे स्केल होता है ये वाला, ठीक है, स्केल लगा होता है, यानी लकड़ी के स्केल के ऊपर तार लगा हुआ होता है लंबाई मापने के लिए, ठीक है। और अभी आपको मैंने जॉकी बताया था, तो जॉकी ये वाली होती है, इसको थोड़ा सा छोटा करके दिखा देता हूँ मैं, ये देखो, इसको जॉकी बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें पता है क्या करते हैं, इसको यहाँ पे तार लगा देते हैं इसके, ठीक है, तार लगा देते हैं और ये आगे से यहाँ पे इसके आगे आगे वाले भाग से कनेक्ट होती है अंदर से, समझ आई। तो अब इसमें क्या होगा, आपको ऊपर से पकड़ना होगा इसको ताकि आपके अंदर से करंट फ्लो ना हो, और इसको अपने क्या करेंगे, तार के ऊपर रख रख के देखेंगे, जिससे क्या होगा, गैल्वेनोमीटर में विक्षेप अपने को दिखेगा। तो जॉकी क्या है, एक इंस्टेंट कुंजी है, मतलब तुरंत काम आने वाली कुंजी आप कह सकते हो, ठीक है। तो इसको अपने लगाते हैं इसमें, समझ आई बात। अब इसकी कार्य प्रणाली क्या है, कार्य प्रणाली मतलब काम कैसे करता है जो मीटर सेतु होता है। मीटर सेतु के खाली स्थानों में के मध्य क्रमशः एक प्रतिरोध बॉक्स, एक अज्ञात प्रतिरोध जिसका मान ज्ञात करना, संबंधक पेचों की सहायता से जोड़ देते हैं। और बिंदु जो आपका ए व सी के मध्य एक लेक्लांशी सेल धारा नियंत्रक कुंजी के लगा देते हैं। डी के मध्य विसर्पी कुंजी एक धारा मापी जोड़ते हैं। अब देखो कैसे कैसे अपने क्या करते हैं, <clears throat> आपको समझ आ जाएगा अभी। जो मीटर ब्रिज है आपका, मीटर सेतु है, मीटर सेतु में जो ये वाला ए और सी बिंदु है, ठीक है, इस ए और सी बिंदु के मध्य यहाँ पे एक सेल लगा देते हैं। लेक्लांशी ले सकते हो, डेनियल सेल ले सकते हो, या सीधी बैटरी कई बार आपको लैब में देते हैं, वो भी आप ले सकते हो। यहाँ कुंजी लगा देते हैं, ठीक है, और धारा नियंत्रक भी लगा देते हैं कई यहाँ पे। धारा नियंत्रक को रियोस्टेट बोलते हैं। धारा नियंत्रक परिपथ में धारा कंट्रोल करने के काम आता है, ठीक है, धारा को कम या ज़्यादा करने के काम आता है। प्रतिरोध परिपथ में जब अपने को धारा का मान चेंज करना हो तो उससे आप चेंज कर सकते हो, धारा नियंत्रक बोलते हैं उसे, ठीक है, वो भी आप लैब में देखोगे। अब और क्या करते हैं अपने यहाँ पे, एक प्रतिरोध बॉक्स लगा देते हैं यहाँ पे। अब ये कौन सा प्रतिरोध है, ये आपने जो पढ़ा था ना व्हीटस्टोन ब्रिज में ज्ञात प्रतिरोध, पी और क्यू तो आपको अनुपाती प्रतिरोध बताए थे मैंने, अनुपाती प्रतिरोध। अब पी और क्यू तो अभी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये प्रतिरोध है ज्ञात प्रतिरोध आर, और जो अज्ञात प्रतिरोध एस है उसको यहाँ पे जोड़ देते हैं। अब आप कहोगे कि सर जो प्रतिरोध बॉक्स है ये कैसा होता है, तो इसका भी मैं आपको अभी बता देता हूँ। देखो आ, आपके सामने अभी मैं दिखाता हूँ। तो ये देखो बच्चों, ये प्रतिरोध बॉक्स होता है, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं इसको। अब इसमें क्या होता है कि ये अलग अलग प्रतिरोध की कुंजियाँ लगी हुई होती हैं, ठीक है। अब जब भी आपको देखो, मान लो यहाँ पे आपको अगर दिख रहा हो तो 20 लिखा है, ये 50 लिखा है, ये 100 लिखा है। अब यहाँ पे इस तार की सहायता से अपने जोड़ देते हैं इसको, यहाँ पे दो तारें लगा के इसको जोड़ देते हैं और ये आर प्रतिरोध का काम करता है। अब होता क्या है कि आपको मान लो परिपथ में 20 ओम का प्रतिरोध चाहिए तो आप इस कुंजी को बाहर निकाल के रख दोगे। अब होगा क्या कि जब ये, ये कुंजी आपकी लगी हुई है, यहाँ पे लगी हुई है, तो मतलब ये प्रतिरोध आपका परिपथ में नहीं है, ठीक है। और जब नहीं लगी हुई तब क्या है आपका इस प्रतिरोध में से होकर करंट आपका जाता है, तो मतलब ये आपका 20 ओम का काम करेगा। भाई सीधी सी बात, अभी अभी इसमें से कुंजी निकाल दोगे तो आपको 20 ओम का प्रतिरोध मिल जाएगा। अगर आपको 50 ओम का सेट करना है तो 50 ओम वाली कुंजी निकाल दो। अब आप कहोगे कि सर ये काम कैसे करता है प्रतिरोध बॉक्स या और है, तो वो कोई आपको यानी कि इतना डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। आपसे ये नहीं पूछेगा कि प्रतिरोध बॉक्स कैसे काम करता है। आपको वैसे इतना पता होना चाहिए कि इसमें प्रतिरोध सेट करते होते हैं अपने, ठीक है, प्रतिरोध बॉक्स से। अब दोबारा देखो, आ जाओ यहाँ पे। <clears throat> प्रतिरोध बॉक्स लगा दिया आपने यहाँ पे आर बी, इसको आर बी रेजिस्टेंस बॉक्स बोलेंगे। और और क्या करते हैं अपने, एक तार यहाँ से निकालते हैं, यहाँ गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं और गैल्वेनोमीटर का दूसरे सिरे पर यहाँ पे जॉकी लगा देते हैं, ठीक है, जॉकी लगा देते हैं। अब अपने क्या करेंगे, देखो इसकी कार्य प्रणाली देखो, जोड़ देते हैं। अब अब देखो ए और लेक्लांशी धारा नियंत्रक जोड़ देते हैं, कुंजी के लगा देते हैं, संयोजक पेच डी और विसर्पी कुंजी के मध्य धारामापी जोड़ते हैं। इस स्थिति में मीटर सेतु व्हीटस्टोन सेतु की तरह कार्य करता है, ठीक है। अब देखो अपने क्या करना होगा, देखो प्रैक्टिकल कैसे करते हैं मीटर सेतु का। अपने जब अज्ञात प्रतिरोध ज्ञात करना होगा तो इस प्रतिरोध बॉक्स में से सबसे पहले एक प्रतिरोध निकालेंगे। मान लो कोई भी निकाल लो आप, दस ओम का निकाल लो, ठीक है, दस ओम का प्रतिरोध निकाला। अब आप क्या करोगे, सबसे पहले इस जॉकी को उठाओगे और यहाँ पे लगाओगे। आपको इस गैल्वेनोमीटर में विक्षेप दिखाई देगा। वो विक्षेप किसी भी दिशा में हो सकता है, या इधर होगा या इधर होगा। अब यहाँ पे लगाओगे तो इधर लगाने पर विक्षेप की दिशा बदलनी चाहिए। विक्षेप की दिशा क्या होनी चाहिए, बदलनी चाहिए। का, कारण उसका ये है कि ये वाले जो दो बिंदु हैं, आप ऐसे कह सकते हो कि बी बिंदु और डी बिंदु थे ना जो आपके, वो वाला काम कर रहा है। यहाँ पे गैल्वेनोमीटर लगा है और यहाँ पे बी और डी पर आप क्या करते हो कि जब बी मान लो उच्च बिंदु पर है, उच्च उच्च विभव पर है और डी आपका निम्न विभव पर है, तो तब क्या होगा, बी से डी की ओर धारा प्रवाहित होगी। लेकिन जैसे ही आप इस डी को डी पर लगाते हो इसको कुंजी को, तो तब आपकी धारा डी से बी की ओर प्रवाहित होने लग जानी चाहिए। मतलब क्या होनी चाहिए, सीधी सी बात ये, आपको इतना उलझन में पड़ने की जरूरत नहीं है भी इस बिंदु पर और इस बिंदु पर आपकी धारा की दिशा चेंज होनी चाहिए, ठीक है। अब अगर मान लो 10 ओम पर दोनों दोनों में गैल्वेनोमीटर में धारा की दिशा यही रहती है, अभी सुई इधर ही दिखाता है, चाहे आप ए पर लगाओ सी पर लगाओ, तो प्रतिरोध चेंज करो, 20 ओम का लगा के देखो, 20 ओम पे आपकी दिशा अगर नहीं चेंज हो रही तो 30 ओम का निकाल के देखो, या आप मान लो कम का निकाल के देख लो 5 ओम का, तो ये प्रतिरोध आपको सेट करना होगा तब तक जब तक कि ए बिंदु पर रखो तो इस साइड दिशा आए और बी बिंदु पर रखो तो इस साइड आए, मतलब गैल्वेनोमीटर में धारा की दिशा चेंज होनी चाहिए। समझ आई बात? तो आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है प्रतिरोध बॉक्स में से कोई प्रतिरोध आर निकालते हैं तथा विसर्पी कुंजी को तार के सिरे पर रखकर दबाते हैं। इसी प्रकार सी सिरे पर रखकर दबाते हैं। दोनों स्थितियों में धारामापी विक्षेप की दिशा को प्रेक्षित करते हैं, ये विपरीत होनी चाहिए। यदि दोनों स्थितियों में विक्षेप की दिशा एक ही प्राप्त होती है तो प्रतिरोध बॉक्स में से इस प्रकार का प्रतिरोध निकालते हैं कि विक्षेप विक्षेपों की दिशा क्या हो जाए, विपरीत हो जाए। मतलब तब तक आपको सेट करना होगा प्रतिरोध कि आपकी विक्षेप की दिशा उल्टी हो जाए, ठीक है। आप क्या करना, पाँच ओम या दस ओम के बीच निकाल के देख लेना, या आप दो ओम का या एक ओम का भी, एक से लेके पाँच ओम के बीच आप निकाल के देख लेना, आपका सेट हो जाएगा, ठीक है। जनरली इतना ही होता है। अब अपने क्या करते हैं कि अब प्रतिरोध बॉक्स में लिए गए ज्ञात प्रतिरोध आर तथा ज्ञात प्रतिरोध एस को नियत रखकर जे को तार पर आगे पीछे खिसका कर वह स्थिति ज्ञात करते हैं जिससे धारामापी में शून्य विक्षेप प्राप्त हो जाए। और इस स्थिति में व्हीटस्टोन सेतु संतुलन अवस्था में प्राप्त होता है। यदि अविक्षेप की स्थिति बिंदु तार के बिंदु बी पर प्राप्त होती है तो यह तार के भाग ए बी पी तथा बी क्यू की तरह व्यवहार करता है। अब इसका मतलब देखो, समझो यहाँ पे क्या है। देखो सबसे पहले आपने प्रतिरोध सेट कर लिया, एक पर दिशा इधर आ गई, एक पर दिशा इधर आ गई, समझ आई बात। अब आपको क्या करना होगा, इस जॉकी को पहले यहाँ पे रख के देखो, आपकी दिशा इधर आ रही होगी, फिर यहाँ पे रख के देखो इधर आ रही होगी, फिर आपने यहाँ पे रख के देखा तार पर, ठीक है, आपके विक्षेप की दिशा इसमें चेंज होगी। अब आपको ऐसा बिंदु ढूंढना है जिससे इस धारामापी में विक्षेप क्या हो जाए, जीरो हो जाए। आप पता है क्या कर रहे हो, देखो बच्चों आप क्या कर रहे हो, आप इस तार पर जब आप टच करवाते हो तो ये तार एक प्रतिरोध की तरह व्यवहार करता है। अब ये तार एक प्रतिरोध नहीं, दो प्रतिरोधों की तरह व्यवहार करता है। कैसे, जब आप यहाँ पे मान लो इस बिंदु पर लगा रहे हो तो तार का ये वाला भाग है ये पी प्रतिरोध की तरह व्यवहार करता है और ये वाला भाग क्यू प्रतिरोध की तरह व्यवहार करता है। तो अब इससे होता क्या है, देखो आपका जो P और Q प्रतिरोध है, ये यहाँ पे P प्रतिरोध लगा होता है, इधर Q प्रतिरोध लगा होता है और इधर R लगा होता है और इधर S लगा होता है। आप P और Q को चेंज करते हो, ठीक है, इसको इस प्रकार से सेट करते हो। अगर मान लो P की वैल्यू बड़ी रख दी, Q की वैल्यू छोटी कर दी, तो आप सीधा क्या करते हो, B का विभव चेंज करते हो। अब आप कहोगे कि सर कैसे चेंज होता है, वो आपको समझने की जरूरत नहीं है कैसे चेंज होता है। लंबाई के साथ विभव चेंज हो जाता है, आपको ये जब बात पता होनी चाहिए, ठीक है। तो जब आप लंबाई चेंज कर देते हो तो विभव चेंज हो जाता है, क्योंकि V बराबर क्या होता है, E इंटू एल होता है, ये वाला फॉर्मूला E इंटू एल होता है। तो लंबाई चेंज होने पर विभव, तो B का विभव चेंज हो जाता है। जितना टाइम तो आप क्या करते हो कि इस B बिंदु का विभव D से उच्च रहता है, तब तक तो धारा ऐसे प्रवाहित होती रहती है और गैल्वेनोमीटर में विक्षेप ऐसे आता रहता है। जब आपका जो B का विभव है वो D से कम हो जाता है, इस Q का मान या P का मान आप ऐसे सेट कर देते हो कि कम हो जाता है, तो तब आपकी धारा इस दिशा में प्रवाहित होने लग जाती है और गैल्वेनोमीटर में इधर विक्षेप आ जाता है। और जब दोनों का विभव समान होगा तो तब आपका विक्षेप क्या होगा, जीरो होगा, इसमें विक्षेप नहीं आएगा।
सुई आपकी जीरो पर ही रहेगी। तो आपको बस वो बिंदु ढूंढना है जिससे क्या हो जाए, विक्षेप जीरो हो जाए। अब आपको क्या करना होगा कि अगर मान लो ये यहाँ से लेके यहाँ तक स्केल लगा होता है, यहाँ पे आपका 100 सेंटीमीटर का एक स्केल लगा होगा, ये मीटर स्केल लिखा हुआ है ना, अगर मान लो ये वाला बिंदु आपका 55 सेंटीमीटर पर आ गया तो टोटल लंबाई इसकी 100 सेंटीमीटर या एक मीटर होती है, तो ये वाला जो भाग है ये आपका 45 सेंटीमीटर का होगा, मतलब प्रतिरोधों की लंबाई अपने पास आ जाएगी। तो आपका जो मीटर सेतु का तार है वो एक प्रतिरोध की तरह व्यवहार करता है, एक नहीं सॉरी दो प्रतिरोध की तरह व्यवहार करता है। यहाँ पे पी प्रतिरोध और क्यू प्रतिरोध, उसका आधा भाग पी का और आधा क्यू का, ठीक है, इस तरीके से व्यवहार करेगा। अब आप कहोगे कि सर संतुलन अवस्था वाली जो समीकरण है उसमें तो अपने पास है ही प्रतिरोध, तो आप लंबाई का क्या करोगे, ठीक है। तो आप प्रतिरोध बॉक्स में से लिए गए ज्ञात प्रतिरोध आर तथा इसको रख के अपने अविक्षेप की स्थिति मान लो बी पर प्राप्त होती है, तो अब ए बी प्रतिरोध पी की तरह और बी सी प्रतिरोध क्यू की तरह व्यवहार करता है। अभी मैंने आपको बताया ना, तार का एक हिस्सा पी की तरह और दूसरा हिस्सा क्यू की तरह व्यवहार करता है। तो अब ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं। अब अपने देखो ऐसे मान लेते हैं कि तार की जो इकाई सेंटीमीटर का यानी एक सेंटीमीटर का प्रतिरोध आरसीएम है। अब आप कहोगे कि सर ये कैसे ज्ञात करेंगे, तो ज्ञात करने की जरूरत ही नहीं है, अपने मान रहे हैं इसको एक बार, ठीक है, ये कहीं काम नहीं आएगा। और बी सिरे पर अपने को ए से एल सेंटीमीटर, मतलब ये वाली व्हीटस्टोन ब्रिज की तार है यहाँ तक मान लो, तो यहाँ पर अपने को ये बी बिंदु प्राप्त हुआ, ये वाली लंबाई एल सेंटीमीटर थी और इधर वाली हंड्रेड माइनस एल होगी, ठीक है, ये वाला बिंदु ए है और ये वाला बिंदु सी है आपका। तो अब P बिंदु यानी P तार ए बी का प्रतिरोध, अब आपको कहा है कि एक सेंटीमीटर जो तार है उसका प्रतिरोध तो आपको आर सी एम दे दिया। अब आपको अगर मान लो ये एल सेंटीमीटर का निकालना है तो अब आप कहोगे कि सर ये हो जाएगा एल आर सी एम, ठीक है, एक सेंटीमीटर का आर सी एम है तो एल सेंटीमीटर का एल आर सी एम हो गया। अब इसी प्रकार क्यू जो प्रतिरोध है वो तार बी सी का प्रतिरोध है, ये वाला भाग क्यू है, ठीक है, आपको हमेशा लेफ्ट साइड वाला पी रखना और राइट साइड वाला क्यू रखना है, ये याद रखना आप, ठीक है। बीसी का तो ये बीसी भाग की लंबाई हंड्रेड माइनस एल है, तो ये R C M into hundred minus L. तो अब आप पी और क्यू के मान रखो तो देखो क्या आ जाएगा आपके पास, आपके पास आर सी एम से आर सी एम कैंसिल हो जाएगा, तो आपको एस का मान निकालना है, तो इस 100 को तो इधर ले आओ, 100 माइनस एल को, और इसको अपॉन में ले आओ और एस को इधर ले आओ, तो मतलब एस का मान आपके पास hundred minus L upon L into R. अब इसमें देखो क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं आपके पास। ये वाले जो है एल तो है तार की लंबाई जहां पर आपको शून्य विक्षेप प्राप्त हुआ, आर आपका प्रतिरोध बॉक्स में से निकाला हुआ प्रतिरोध है, और एल और आर के मान ही आपको चाहिए। अब अपने पता क्या करते हैं, देखो आपने क्या किया कि मान लो जो मीटर सेतु है उसमें आपने क्या किया कि मान लो यहाँ से एक ओम का प्रतिरोध निकाल लिया और एक ओम के लिए संतुलित लंबाई निकाली तो आपको ये वाला बिंदु मिला। अब आप इसमें से आप क्या करोगे, इस एक ओम को दोबारा लगा दोगे और दो ओम का प्रतिरोध निकालोगे। तो दो ओम के लिए लंबाई निकालोगे तो वो आपको या तो थोड़ी सी इधर मिलेगा बिंदु या इधर मिल जाएगा, मतलब लंबाई चेंज हो जाएगी। तीन ओम के लिए निकालोगे फिर से चेंज हो जाएगा, चार ओम के लिए निकालोगे फिर से, लेकिन अपने को एस का मान हर बार क्या मिलेगा इस स्थिति में रख के आपको क्या करना होगा, पहले एक ओम के लिए मान लो, फिर दो ओम के लिए, तीन ओम के लिए, चार ओम के लिए, ऐसे अलग अलग ओम के लिए आपको एस के अलग अलग मान निकालने होंगे। एस के मान लगभग सेम रहेंगे, ठीक है, क्योंकि आर का मान चेंज करोगे तो एल का मान चेंज हो जाएगा, लेकिन ओवरऑल इसका मान एस का आपका लगभग सेम रहेगा। तो एल व आर का मान ज्ञात होने से ज्ञात प्रतिरोध एस का मान ज्ञात कर सकते हैं। और मीटर सेतु की सुग्राहिता के लिए आर का ऐसा मान होना चाहिए जिसमें धारामापी में शून्य विक्षेप की स्थिति लगभग तार के मध्य में प्राप्त हो, ताकि आपको रीडिंग लेनी आसान हो, ठीक है। भी आर का लगभग आपको ऐसा मान निकालना है कि अपने को धारामापी में जो विक्षेप है वो तब प्राप्त हो जब आप मध्य बिंदु पर लगाओ। ये चीज है मीटर सेतु, आप वहां पे ये फॉर्मूला यूज करोगे। अब आप अगर मान लो आपके आज 50% ही समझ आ रहा है ना ये वाला टॉपिक, तो कोई बात नहीं, बहुत ही अच्छी बात है, 50% तो समझ आ गया, बाकी समझ आपको लैब में जाकर आएगा, क्योंकि ये चैप्टर ही ऐसा है बच्चों, जब आप लैब में नहीं जाओगे जितना टाइम ये चैप्टर नहीं समझ आएगा आपके, तो इस कारण लैब में जाना जरूरी है आपका ये इस पर, इस पर प्रैक्टिकल को करने के लिए, ठीक है। हालांकि मैं अलग से आपको प्रैक्टिकल करवा भी दूंगा अगर आप कहोगे, देखो मेरे पास मीटर सेतु वगैरह कुछ नहीं है, लेकिन मैं मेथड बता दूंगा कि आपको ऐसे प्रैक्टिकल करना होगा। लैब में आप करोगे प्रैक्टिकल तब आप इसको यूज कर लेना, ठीक है। अब मीटर सेतु की सीमाएं हैं, तो मीटर सेतु की सीमाओं में सबसे पहले कि तांबे, मीटर सेतु के सूत्र की व्युत्पत्ति में तांबे की पट्टियों के प्रतिरोध को नगण्य माना गया है। मतलब तांबे की जो पट्टियां हैं या पीतल की पट्टियां उसके प्रतिरोध को नगण्य मानते हैं, लेकिन इसका भी प्रतिरोध होता है तो इससे परिणाम में त्रुटि आ जाती है। तो लेकिन इस त्रुटि को अपने दूर नहीं कर सकते, आप ऐसे नहीं कह सकते कि पट्टियां हटा दो फिर प्रैक्टिकल करते हैं, पट्टियां हटाओगे तो प्रैक्टिकल होगा ही नहीं, ठीक है। इस त्रुटि को दूर करने के लिए प्रतिरोध बॉक्स में अज्ञात प्रतिरोध के स्थानों को आपस में बदलकर अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात करना चाहिए। और इस त्रुटि को कम करने के लिए क्या करना चाहिए भी आप आर और एस का मान जगह बदल दो। आप आप पता है क्या करो भी, आर को तो आर बी को तो यहाँ पे लगा दो और एस को यहाँ पे लगा दो, फिर रीडिंग ले लो, तो उससे थोड़ी बहुत ये त्रुटि दूर हो सकती है, ठीक है। और मीटर सेतु के अंत्य सिरों यानी एंड पॉइंट के प्रतिरोधों के कारण इसकी सुग्राहिता प्रभावित होती है, इसलिए अंत सिरों के प्रभाव को लुप्त करने के लिए कैरी फोस्टर सेतु का उपयोग किया जाता है। ये आपके सिलेबस में नहीं है। और अपने क्या है एंड पॉइंट पर, यानी कि अगर मान लो आपका बिंदु यहाँ पे आ जाता है, इसके कहने का मतलब ये है कि तार के लास्ट वाले बिंदुओं पर जब आप लेते हो तो तब आपका रिजल्ट पूरा सही नहीं आता। यहाँ पे रीडिंग लेते हो, यहाँ वाला रिजल्ट काम में लेते हो। अगर मान लो आप कह रहे हो कि एक लंबाई 90 सेंटीमीटर आ रही है मेरी, तो इससे रिजल्ट आपका आ तो जाएगा लेकिन वो 100% सही नहीं होगा। तो यानी इस प्रभाव को दूर करने के लिए तभी इसने कहा है कि आपको अगर रिजल्ट सही रखना है तो आप लगभग बीच में से लो बिंदु, फिर आपका रिजल्ट सही आएगा। तो कैरी फोस्टर सेतु एक अलग होता है, उसका अपने उपयोग करते हैं, ठीक है। और दूसरा तीसरा, तार में अधिक देर तक विद्युत धारा प्रवाहित नहीं करनी चाहिए, अन्यथा तार गर्म हो जाएगा और गर्म होने के कारण प्रतिरोध चेंज हो जाएगा, क्योंकि चालक तार है वो चालक है, ठीक है, मिश्र धातु का बना है, चालक तार है, तो ज़्यादा देर तक विद्युत धारा प्रवाहित नहीं करनी चाहिए। इसी कारण आपको कहते हैं एग्जामिनर भी चेक करता है कि जब आप प्रैक्टिकल नहीं कर रहे होते, कॉपी में लिख रहे होते हो, तो उस टाइम आपका जो बैटरी है उससे कनेक्शन हटा होना चाहिए, कुंजी को निकाल के रखना आपने ये वाली को, ठीक है, ये वाली की लगी है, आपका कनेक्ट नहीं होना चाहिए क्योंकि तार गर्म हो जाते हैं कई बार। और चौथा, विसर्पी कुंजी को तार पर रगड़ कर नहीं चलाना चाहिए, ऐसा करने से तार की मोटाई सब स्थानों पर एक समान नहीं रहेगी। ऐसे नहीं भी जॉकी को आप उसके ऊपर रगड़ ही दो, इससे क्या होगा, जो आपकी तार है वो उसकी मोटाई चेंज हो जाएगी। तो ये चार सीमाएं हैं ना, जो ये सावधानी है, ये आप मीटर सेतु वाला जो प्रैक्टिकल है ना उसमें सावधानियां लिखोगे वहां काम आ जाएंगी। तो ये प्रैक्टिकल टॉपिक है बच्चों। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये हमें सर कम समझ में आता है तो प्रैक्टिकल करने के बाद इसको जरूर देखना आप, फिर आपके ज़्यादा समझ में आ जाएगा। और पेपर के लिहाज से मैंने आपको बता दिया है कि इसमें दो तीन क्वेश्चन दो बनते हैं। एक तो व्हीटस्टोन मीटर सेतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर। दूसरा, मीटर सेतु का तार किससे बना हुआ होता है, ये पे, पेपर में एक दो बार पूछा हुआ है एक नंबर का क्वेश्चन, तो आप कहोगे मैग्नीज या कॉन्स्टेंटन मिश्र धातु का बना हुआ होता है, ठीक है। और कोई इसमें से आपका पेपर के लिहाज से यानी बोर्ड के लिहाज से कोई क्वेश्चन नहीं बनता है। समझ आई बात? तो बाकी सारी चीज़ें आपके प्रैक्टिकल में बहुत ही ज़्यादा काम आएंगी, पेपर में ज़्यादा काम नहीं आएंगी। तो ये था बच्चों आपका आज का टॉपिक। मेरे पास क्या है, समय कम मिलता है, इसका नोट्स नहीं बन पाए, लेकिन आपको बुक से ही समझ आ गया होगा। नोट्स में मैं आपको दे दूंगा, लेकिन नोट्स में आप ये देखो कि इसमें काटने वाली चीज़ तो है ही नहीं कोई, सारी चीज़ें लिखने वाली हैं, प्रैक्टिकल है सारा, ठीक है। तो इसमें चलो फिर भी मैं छोटा करने की ट्राई करूंगा, लेकिन आपको समझ आने से मतलब है मेरा तो। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear students.